गुट मॉनिंग बच्चो आज हम क्या करेंगे आज हम इंगलीज का आज हम इंगलीज का ABCD लिखेंगे यह क्या है LKG क्लास का English हम क्या लिखेंगे बच्चो ABCD लिखेंगे देखो आप तो slanting line पढ़ चुके हो क्या पर चुके हो आप लोग बच्चो आप लोग slanting line पर चुके हो देखो left side में एक ठो slanting line देना फिर एक ठो right side में slanting line देना फिर बीच में sleeping line देना ये क्या हो जाएगा ये हो जाएगा A, A for apple A, P, P, L, E, Apple फिर क्या लिखेंगे बच्चो A के बाद क्या होता है B, देखो एक ठो standing line देंगे क्या देंगे एक ठो standing line देंगे फिर right turn में दोठो छोटा छोटा हाफ circle दे बनाएंगे क्या करेंगे right side में दोठो हाफ circle बनाएंगे ये क्या हो गया ये है B फिर क्या करेंगे left turn में थोड़ा तर्ण में ऐसे करके हाफ सार्किल करना ये हो गया C फिर देखो एक ठो स्टेंडिंग लाइन फिर राइट टर्ण में एक ठो हाफ सार्किल ये क्या हो गया बच्छों ये है D क्या हो गया ये है D D के बार देखो standing line एक ठो उपर क्या करेंगे इसके उपर standing line के ये उपर sleeping line करेंगे बीच में एक ठो sleeping line नीचे और एक ठो sleeping line ये क्या हो गया बच्चो ये हो गया A क्या हो गया बच्चो ये A, E, E for egg, E, G, G, egg क्या हो गया E, E for egg, A for apple, A, P, P, L, E, Apple, B for ball, B, A, L, L, ball, C for cat, C, A, T, cat, D for dog, D, O, G, dog, E for egg, E, G, G, egg फिर हम क्या लिखेंगे बच्चो ये A, E, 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 A for apple, B for ball, C for cat, D for doll, E for egg, F for fan, हो गया वच्चो, ये A से F तक आपको लिखना है